Welcome student. तो चलिए फिर से KRJ gyaan pravaah में आपका स्वागत है। kundan sir आपके साथ हैं और मोल कंसेप्ट की यात्रा पर धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने बात किया था कि हम लोग Class 11th में पहले टॉपिक, पहले चैप्टर मोल कंसेप्ट पर ही बात करेंगे, क्योंकि मोल कंसेप्ट अगर बोला जाए तो केमिस्ट्री का फाउंडेशन है और जितना मजबूत बुनियाद होगा मंजिल उतनी बुलंद होगी। तो चलिए इस बुलंदी को छूने के लिए हम लोग स्टार्ट करते हैं मोल कंसेप्ट के आज अगले पड़ाव की ओर चलते हैं। लास्ट क्लास हम लोग स्टोइचियोमेट्री का बात किए, वहाँ पर हमने समझा कि आखिर मोल होता क्या है और मोल के साथ ही कुछ क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन हम लोग ने बनाया था। अब आप जितना प्रैक्टिस कीजिए आपके लिए उतना अच्छा है। आप हमें लगातार बोला जा रहा है कि आप मेल कीजिए, कमेंट कीजिए, आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। चलते चलते लास्ट क्लास आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन छोड़ा गया था, आपके लिए बोला गया था कि आप बताइए क्या हो सकता है। उस क्वेश्चन में हमने बात किया था कि क्या अगर आप सी ट्वेल्व के जगह अगर सी सिक्स यानी कि वन ट्वेल्थ पार्ट के जगह अगर हम वन सिक्स्थ का यूज़ कर ले, मतलब मोल के बारे में डिफिनीशन क्या है कि सी ट्वेल्व का ट्वेल्व पार्ट होता है। तो इसी दौरान हमने आपसे पूछा था कि अगर आप बारहवें भाग के जगह छठे भाग का यूज़ करेंगे तो क्या मोल का जो number है, जो वैल्यू है, एवोगाद्रो वैल्यू 6.022 10 पावर 23, क्या वो चेंज हो जाएगा? कुछ स्टूडेंट का कमेंट था कि चेंज हो जाएगा, कुछ ने पर्सनल मैसेज किया कि सर चेंज होगा, कुछ ने कहा नहीं चेंज होगा। देखिए आप सिंपली बात कीजिए कि चेंज कभी नहीं होगा। जो वैल्यू कांस्टेंट है बस वो कांस्टेंट है, ये चाहे बारहवां भाग हो चाहे छठा भाग हो, ये निकालने का प्रोसेस है। जो लास्ट वीडियो देखे होंगे उनको पता होगा कि आज बोल क्या रहा रहे हैं हम। तो इसलिए आप याद कीजिए कि ये जब भी वन मोल आएगा तो इस वन मोल के जगह हम हमेशा 6.022 10 पावर 23 का ही यूज़ करेंगे। चाहे हम सिलिकॉन का यूज़ करें, चाहे हम कार्बन 12 का यूज करें, चाहे कार्बन 12 के ट्वेल्थ पार्ट का यूज़ करें, चाहे हम छठे भाग का यूज़ करें। अब इसको ऐसे समझिए कि हर चीज़ अगर कांस्टेंट है, मान लो अगर हम बोले कि सूरज ईस्ट में उगता है, पूरब में उगता है, अगर हम बोल दे पूर्व को, अगर हम पश्चिम बोल दे कि क्या सूरज उल्टा उग जाएगा, ऐसा तो नहीं हो सकता है। जो कांस्टेंट वैल्यू है, अगर सूरज को ईस्ट में उगना है, अगर सनराइज अगर हमारे हिसाब से पूरब में होता है क्योंकि हमने उसे पूरब नाम दिया है, तो अगर पश्चिम भी नाम दे देंगे तो सूरज को जहां उगना वहीं उगेगा। ये हमारे या आपके नाम चेंज करने से कुछ नहीं होता है। तो वही मामला यहाँ पर है कि अगर आप छठे भाग को लो, बारहवें भाग को लो, वो कांस्टेंट वैल्यू वो कभी चेंज नहीं होगा। तो चलिए इस मामले के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज हमारा टॉपिक है कैलकुलेशन ऑफ मोल। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कैलकुलेशन ऑफ मोल। देखिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर चैप्टर में आपको काम देने वाला है।
अब देखो कैलकुलेशन ऑफ मोल के साथ आपको मोल का एक पिकुलियर चीज़ बताएं कि एक यूनिक प्रॉपर्टीज बताएं। आप जितना भी आज तक यूनिट पढ़े होंगे हर यूनिट एक स्पेसिफिक होता है। अगर आपने मीटर का बात करा तो हमेशा मीटर क्या होता है, लेंथ के लिए यूज़ करते हैं। अगर हम सेकंड का बात करें तो हमेशा टाइम के लिए यूज़ करते हैं। लीटर का बात करें तो mole volume के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन मोल एक ऐसा यूनिट है जिसका यूज़ आप number के फॉर्म में भी कर सकते हैं, आप वेट के फॉर्म में भी कर सकते हैं और volume के फॉर्म में भी कर सकते हैं। मतलब ये मोल का यूनिकनेस है। ये केमिकल कंपाउंड को number के फॉर्म में भी हम एक्सप्रेस करने में यूज़ होगा, वेट के रूप में भी होगा, एज वेल एज हम volume के रूप में भी यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ पर मोल को तीन फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे, मतलब मोल तीन फॉर्म में आएगा, in the form of number, दूसरा in the form of weight and last one है in the form of volume. ये आपके लिए काफ़ी बेसिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मोल को हम तीन फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं। किसमें किसमें? तो मोल का यूज़ करके हम किसी भी केमिकल स्पीसीज का number निकालेंगे, यानी कि mole number के फॉर्म में, हम वेट के फॉर्म में भी और volume के रूप में भी। अब तीनों का छोटा छोटा रिलेशन इसको आप याद कर लो सिंपल फॉर्म में, और फिर इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए, अगर मोल के फॉर्म में आपको number के फॉर्म में अगर आपको मोल निकालना है तो यहाँ मोल का सिंपल फॉर्म है गिवन number या particles divided by Avogadro number. मतलब अगर आप यहाँ मोल को एन से रिप्रेजेंट करते हैं, सिंपल यही यूज़ किया जाता है, तो एन बाय एन ए, जहाँ पर एन ए रिप्रेजेंट कर रहा है एवोगाद्रो number को। काफ़ी सिंपल चीज़ है। अगर हम यहाँ पर वेट के टर्म्स में मोल को एक्सप्रेस करना चाहें तो ये मोल is equal to होगा given weight by molecular weight. आपने मॉलिक्यूलर वेट के बारे में पहले पढ़ लिया है। गिवन वेट मतलब जिस स्पीसीज का आपको निकालना होगा उसका वेट आपको क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया हो, और मॉलिक्यूलर वेट आप जानते हो तो मोल निकाल सकते हो, या जो भी क्वेश्चन हो इसी फॉर्म में सिंपल आता है। तीसरा volume के फॉर्म में थोड़ा एक्स्ट्रा है, जब हम गैसेस स्पीसीज का बात करते हैं तो मोल का यूज करने के लिए हम volume का बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि सिंपल number के फॉर्म में given number by Avogadro number है, मोल के सेंस में given weight by molecular weight है। हम सबका एक एक सिंपल क्वेश्चन आपके सामने रखेंगे। और जब हम volume का बात करते हैं तो volume के केस में यही लिख दिया जाए कि mole is equal to given volume by molar volume होता है। अब यहाँ पर एक टर्म आएगा कि ये मोलर volume होता क्या है।
तो आप यहाँ पर इस चीज़ को आप जान रहे हैं आराम से, number और एवोगाद्रो number है, यहाँ वेट मॉलिक्यूलर वेट है, हर चीज़ आपको पता है। केवल मोल में गिवन volume के साथ मोलर volume एक नया टर्म आया है, तो मोलर volume को यहाँ समझाया जा रहा है कि व्हाट इज मोलर volume. तो पहले इसको यहाँ से खत्म किया जा रहा है, मतलब मिटाया जा रहा है। फिर हम आगे चलते हैं, मोलर volume को समझते हैं और फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन को समझेंगे। देखिए इस चैप्टर में आपके लिए थ्योरी काफ़ी कम होता है, आप जितना क्वेश्चन बनाइएगा, जितना प्रैक्टिस कीजिएगा, वो आपके लिए उतना मजबूती होगा और आप इस चैप्टर को उतना आराम से समझ पाइएगा। तो चलिए इसको हटाते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं volume का, मतलब जब हमको mole volume के सेंस में निकालना हो तो हम क्या कर रहे हैं। तो आपके सामने ये मोल है, मोल के सामने हम क्या लिख रहे हैं, given volume by molar volume. अब मोलर volume एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, एक इंपॉर्टेंट टर्म्स है। तो मोलर volume के बारे में बोला जा रहा है कि आप कोई भी गैसेस स्पीसीज ले लो, कोई भी गैस ले लो, अगर आप उस गैस का वन मोल एट एसटीपी पर रखते हो, मतलब बोला जा रहा है मोलर volume के बारे में, one mole of any gas at STP contain 22.4 litre volume called molar volume. अब देखिए यहाँ पर गैस के रूप में जब हम लेते हैं तो आइडियल गैस लेते हैं, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। जब हम आगे चलेंगे स्टेट ऑफ मैटर, वहां पर आप दो तरह का गैस पढ़िएगा, एक आइडियल गैस, एक नॉन आइडियल मतलब रियल गैस। तो अगर हम आइडियल गैस लेते हैं, यहां बोला जा रहा है कि एक कंडीशन दिया जा रहा है एसटीपी। एसटीपी का अर्थ है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, मतलब एसटीपी का फुल फॉर्म है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। अब इस कंडीशन में जहां पर टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस हो या 273.15 केल्विन हो या 32 फारेनहाइट हो, अगर कुछ भी हो, जनरली आपके पास या तो 273.15 केल्विन होगा या 0 डिग्री सेल्सियस होगा, और साथ में अगर कहीं प्रेशर 1 एटीएम हो या ten to power five pascal हो, आपने यूनिट के बारे में चर्चा किया है, <coughs> तो बोला जा रहा है कि इसी कंडीशन को हम एसटीपी बोलेंगे। मतलब कोई ऐसा कंडीशन जहां पर टेम्परेचर कितना हो तो जीरो डिग्री सेल्सियस हो, टेम्परेचर कितना हो तो 273.15 केल्विन हो, या साथ में अगर टेम्परेचर सॉरी प्रेशर वहां 1 एटीएम या ten to power five pascal हो, उस कंडीशन को हम एसटीपी बोलेंगे। और ऐसे कंडीशन में आप कोई भी गैस दुनिया का रख दो जो कि आइडियल कंडीशन में हो, उस गैस का volume 22.4 लीटर होगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखिएगा कि गैस आइडियल हो, अगर आप गैस को आइडियल के जगह रियल ले लीजिएगा तो वह 22.4 के जगह 22.7 लीटर हो जाएगा। लेकिन अधिकांश क्वेश्चन आपको 22.4 लीटर से याद रखना है, इसलिए आप ध्यान दीजिएगा कि जब कभी भी मोलर volume का बात हो तो आप याद रखिएगा कि मोलर volume को हम 22.4 लीटर ही बोलेंगे। आप बेसिकली केवल और केवल याद आपको क्या रखना है कि कोई भी गैस को अगर आप एसटीपी पर रखते हो, वन Mole गैस अगर लेते हो तो उस one mole gas at STP volume हमेशा 22.4 लीटर होगा आइडियल कंडीशन में, और 22.4 लीटर को ही हम मोलर volume बोलेंगे। एसटीपी का अर्थ आपके सामने लिखा गया है, जब टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस हो, प्रेशर वन एटीएम हो, तो उसी स्पेसिफिक कंडीशन को, उसी स्पेशल कंडीशन को हम एसटीपी बोलते हैं। साथ में देखिएगा आप एनटीपी वर्ड यूज होता है, एनटीपी का अर्थ नॉर्मल टेम्परेचर आता है, बाकी सब कुछ वही है। टेम्परेचर अगर 25 डिग्री सेल्सियस हो या 298 केल्विन हो और साथ में अगर प्रेशर 1 एटीएम आ जाए तो उसी कंडीशन को हम एनटीपी बोलेंगे, और जब टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस आ जाए तो उसी को हम स्टैंडर्ड यानी कि एसटीपी बोलेंगे। अब यहाँ पर मोलर volume के बाद आप देख रहे हैं कि मोलर volume को समझाने के दौरान हम क्या बोल रहे हैं कि कोई भी गैस अगर आप वन Mole ले लो, मान लो अगर आप लेते हैं वन Mole CO2, तो वन Mole CO2 हम कहाँ ले रहे हैं, एसटीपी पर ले रहे हैं। इस एसटीपी पर one mole CO2 equal to कितना होगा, तो 22.4 लीटर। अगर हम इसके जगह वन Mole CO2 के जगह वन Mole N2 gas ले लें, फिर भी ये कितना होगा, तो 22.4 लीटर होगा। अगर आप इसके जगह वन Mole H2 ले लो, फिर भी ये क्या होगा, तो 22.4 लीटर होगा। मतलब आपको याद रखना है कि कंडीशन केवल एसटीपी होना चाहिए, गैसेस स्पीसीज कुछ भी हो जाए, कोई भी गैस हो, अगर आप उसका वन Mole लोगे तो उसका volume हमेशा फिक्स होगा और वो volume कहलाएगा 22.4 लीटर। उसी 22.4 लीटर volume को हम मोलर volume बोलते हैं। अब इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, अगर आप मोल यहाँ से निकाल रहे हो तो ये N is equal to given volume को अगर हम V मानते हैं तो मोलर volume V नॉट कहलाता है, मतलब mole is equal to हो रहा है given volume by V naught. अब इससे रिलेटेड आप तीन बात अभी सीखे हैं कि मोल को हम कहाँ कहाँ एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो हमने सीखा कि मोल तीन फॉर्म में है, एक number में, दूसरा वेट में और तीसरा volume में। अब number, वेट और volume तीनों के सेंस में अगर आपके क्वेश्चन बनाने के लिए आपको दिया जाए तो देखिए, एक तो पहला क्वेश्चन जो जीरो लेवल का होगा वो सिंपल ही है कि मान लो आपके पास क्वेश्चन दिया हुआ है कि find number of mole in ten to power twenty three particles of sodium.
मतलब ten to power twenty three particles of sodium में आपको टोटल number ऑफ मोल निकालना है कितना है। अब आप गौर कीजिए कि यहाँ पर number ऑफ मोल का बात किया जा रहा है, तो जैसे number ऑफ मोल का बात किया जा रहा है तो आप क्या कीजिएगा, यहाँ मोल is equal to क्या लिखिएगा, तो ये आ जाएगा given number by Avogadro number. अब गिवन number आपके क्वेश्चन में दिया हुआ कितना है, ten to power twenty three. Avogadro number का वैल्यू आपको याद है, आप इसको कैलकुलेट कीजिए, आंसर आपके पास आएगा। अब कैलकुलेशन करना तो आपके लिए काफ़ी सिंपल कैलकुलेशन है, आप आराम से इस कैलकुलेशन को कर सकते हैं। इतना आपको करना है, कैलकुलेशन करना हमारा काम नहीं है, पुटिंग फार्मूला गेटिंग रिजल्ट है। अब मान लो इस क्वेश्चन को हम चेंज करें, अब सिंपल दिया जा रहा है कि find number of, sorry find mole in case of 88 gram CO2, मतलब आपके पास 88 ग्राम CO2 दिया हुआ है और वहां पर आपको मोल निकालने के लिए बोला जा रहा है। अब आप गौर कीजिए कि यहां पर आपके पास क्या है, 88 ग्राम CO2 है। अब 88 ग्राम CO2 का अर्थ क्या हो, ग्राम का यूज आप कहां पर कर रहे हो, वेट के टर्म्स में कर रहे हो। मतलब अगर आपको यहां से मोल निकालना हो तो आप मोल is equal to क्या लिख रहे हैं, given weight by molecular weight. तो आप गौर कीजिए गिवन वेट आपके पास कितना है, 88 तो दिया हुआ है। अब CO2 का मॉलिक्यूलर वेट निकाल रहे हैं तो आप देखिए कार्बन डाइऑक्साइड में एक सी कार्बन है और दो ऑक्सीजन है। जब आप इसका मॉलिक्यूलर वेट निकालते हो तो कार्बन 12 है, एक ऑक्सीजन 16 है और यहाँ दो ऑक्सीजन है, तो 16 इंटू टू is equal to आप निकालो तो ये 44 ग्राम ही आएगा। तो आपके पास एक गिवन वेट 88 दिया हुआ है, मॉलिक्यूलर वेट 44 आप निकाल के रख चुके हैं, मतलब मोल का वैल्यू कितना आ जाएगा 2। तो आप देख रहे हैं कि ये सिंपल क्वेश्चन है, पुटिंग फार्मूला है, गेटिंग रिजल्ट है, आप आसानी से क्वेश्चन बना सकते हैं। ये बेसिक है, यानी आपको अल्फाबेट सिखाया जा रहा है, क्वेश्चन इतना आसान आता नहीं है। अब क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट किया जाएगा, लेकिन इस चैप्टर का खासियत है कि अगर आप प्रैक्टिस कीजिए तो आपके लिए क्वेश्चन काफी आसान होता है। मान लीजिए एक देखिए मोल से एक डायरेक्ट क्वेश्चन आया था A I triple E two thousand six में। उस समय ये JEE mains और Advance का मामला नहीं था, इंजीनियरिंग एग्जाम जो था दो फॉर्म में होता था, एक ए I triple E और दूसरा आई I T होता था। तो यहाँ पर हम आपको एक सिंपल क्वेश्चन दिखा रहे हैं जो ए I triple E में आया हुआ है। देखिए क्वेश्चन ऐसा था, ये ए I triple E 2006 का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में लैंग्वेज पर फिर बता दें कि मे बी लैंग्वेज चेंज हो, क्वेश्चन का आत्मा वही रहेगा, शरीर अलग-अलग हो सकता है। तो देखिए क्वेश्चन ऐसा था, उसको ही मिटा दे, बेकार में गंदा लग रहा है देखने से। अब ये मत बोलेगा सर ऐसे भी आप कौन सा साफ लिख देते हैं कि अभी गंदा लिख रहा है। अब भाई प्रयास तो कर सकते हैं ना यार, जीवन में प्रयास जारी रखना चाहिए। तो देखो क्वेश्चन ये था कि how many moles, how many moles of sodium phosphate, शायद यही था, इसका फार्मूला है N A three P O four whole twice, P O four whole present in 0.25 oxygen. शायद ऐसा ही क्वेश्चन था, एक बार चेक कर ले रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन अगर हो जाए गलत तो फिर दिक्कत हो जाएगा। मेरे पास आप क्वेश्चन को हम देख ले रहे हैं, अगर क्वेश्चन गड़बड़ हो जाए तो फिर बनाएंगे, फिर गड़बड़, फिर झंझट, फिर आप बोलिएगा। इससे अच्छा है कि हम चेक ही कर लें। कहाँ गया क्वेश्चन? चलिए सही है, क्वेश्चन सही लिखे हैं, 0.25 Mole ऑफ ऑक्सीजन। अब देखिए इस क्वेश्चन में आपसे बोला क्या जा रहा है। क्वेश्चन देखिए बार बार बता रहे हैं कि क्वेश्चन बड़ा आसान है। अब आपको विशेष बहुत कुछ ध्यान नहीं देना है। बोला जा रहा है कि आपके पास एक कंपाउंड है, कंपाउंड का नाम क्या है, तो कंपाउंड है सोडियम फॉस्फेट। बोला जा रहा है कि सोडियम फॉस्फेट है, उसमें से मान लो कि अगर 0.25 Mole ऑफ ऑक्सीजन है तो उस समय कितना सोडियम फॉस्फेट का कितना। अब देखो सिंपल क्वेश्चन को समझो, आपके पास जब एक mole N A three P O four whole twice आ रहा है, आप गौर कीजिए इसका हम एक मोल लिए, अगर आप एक मोल लेते हैं तो आप गौर करो इसमें कितना ऑक्सीजन आ रहा है। आप देखिए कि four into two equal to eight आ रहा है। सिंपल समझो कि मेरे पास एक मोल, अभी अगर आप इसको सिंपल लिख ले रहे हो तो यहाँ पर मेरे पास क्या है, सोडियम फॉस्फेट है। अब सोडियम फॉस्फेट हम कितना ले रहे हैं, एक ले रहे हैं, मतलब वन मोल ले रहे हैं। अब इस वन Mole सोडियम फॉस्फेट जब बन रहा है तो उसमें कितना ऑक्सीजन लग रहा है, तो देखिए ऑक्सीजन यहाँ पर फोर इंटू टू है, मतलब टोटल कितना हो रहा है, एट हो रहा है। तो आप मान सकते हैं कि since one mole sodium phosphate ये कंटेन कितना कर रहा है, एट Mole ऑक्सीजन, यही बात हो रहा है। अब देखो क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि 0.25 के लिए कितना हो जाएगा, तो आप इसको उल्टा करके लिख दो इस फॉर्म में कि अगर 8 Mole ऑक्सीजन है तो यहां पर कितना आ रहा है, 1 मोल आ रहा है, यही होना चाहिए। तो हम मान सकते हैं कि यहाँ पर 1 मोल अगर ऑक्सीजन लेंगे तो कितना आ जाएगा, वन बाई एट आएगा। तो देयरफॉर आपको निकालना कितना है, 0.25 में, तो 0.25 में कितना होगा, वन बाई एट इंटू कितना हो जाएगा, 0.25। बाकी तो आप निकाल लीजिएगा, यही कैलकुलेशन है। तो यूनिटरी मेथड से आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, इसलिए हम यहाँ पर इसको छोड़ के और यहाँ पर आपके लिए छोड़ के रखते हैं आंसर, यही आपको करके रखना है। तो देखिए सिंपल क्वेश्चन आप समझिएगा, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, बार-बार आपको जरूरत पड़ेगा, बहुत ही बेसिक बोला जा, पूछा जा रहा है। क्वेश्चन यह है कि आपके पास N A three P O four whole two था, जिसको हम सोडियम फॉस्फेट बोलते हैं। इस सोडियम फॉस्फेट के साथ क्वेश्चन यही है कि 0.2 Mole ऑक्सीजन में कितना ये होगा।
आपको बताया जा रहा है कि जब आप एक मोल सोडियम फॉस्फेट लेते हैं तो उसके पास एट मोल ऑक्सीजन होता है। अब क्वेश्चन को घुमाया जा रहा है कि अगर हम 0.25 मोल ऑफ ऑक्सीजन ले ले तो उसमें होगा कितना। क्वेश्चन बड़ा आसान है, एक बार आप इस क्वेश्चन को बनाइएगा, जिनको प्रॉब्लम होगा वापस आप कांटेक्ट कीजिए, आपको समझा दिया जाएगा। देखिए इस चैनल का सबसे खासियत यह है कि आपको इस चैनल में ऐसा नहीं कि पढ़ा के छोड़ दिया जा रहा है। अगर आप कमेंट कीजिए, मेल कीजिए, अगर आपको कहीं के भी स्टूडेंट हो आप, लेकिन अगर आप इस मंच के, इस चैनल के टीचर से अगर आप कांटेक्ट करते हैं, टीचर आपसे पर्सनली आपसे जुड़ के आपको पूरा का पूरा सॉल्व करवाएंगे प्रॉब्लम। प्रॉब्लम तो आपको होगा। अब देखिए इससे जुड़ा हुआ बहुत सारा क्वेश्चन है। अगर आप इस क्वेश्चन पर मान लो हम सिंपली क्वेश्चन को चेंज करें थोड़ा सा, ऐसा क्वेश्चन बार बार आता है। क्वेश्चन ऐसा है कि which of the following, which of the following has maximum mass या लीस्ट मास। मतलब कुछ कंडीशन दिया हुआ है और पूछा जा रहा है कि सबसे कम मास किसमें होगा। अब इस क्वेश्चन पर गौर करो कि किस फॉर्म में दिया हुआ है। कुछ हम वैल्यू यहाँ पर लेते हैं और फिर बात करते हैं कि किसमें सबसे कम मास आने वाला है। इसमें एक वैल्यू दिया हुआ है two gram molecules of H two O, number two दिया हुआ है थ्री मोल ग्लूकोज, तीसरा दिया हुआ है one point two zero four four into ten to power twenty four molecules of acetic acid, मतलब C H three C double O H, और लास्ट वन है eighty gram of C A C O three. देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान है। इस, अब इस क्वेश्चन को समझिए कि तुरंत क्वेश्चन बन जाएगा आपके साथ, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ, two gram molecules of H two O. आप देखो ग्राम मॉलिक्यूल्स को ही हम क्या बोलते हैं, मोल बोलते हैं। क्वेश्चन को आधा ही हम सॉल्व करेंगे, आधा आपके लिए छोड़ दिया जाएगा। आप देखिए क्वेश्चन के लैंग्वेज में चलिए क्या लिखा हुआ, two gram molecules of H two O. अब two gram molecules of H two O का अर्थ क्या होता है, ग्राम मॉलिक्यूल्स को हम क्या बोलते हैं, मोल बोलते हैं। इसका अर्थ क्या यहाँ हो गया, two moles of H two O. अब वन मोल एच टू ओ कितना होता है, एटीन ग्राम होता है। आप मोल्स का बात कर रहे हैं, हम आपको बता चुके थे मोल को जब हम ग्राम में रिप्रेजेंट कर दे तो वही ग्राम मॉलिक्यूल्स है। अब यहाँ टू ग्राम मॉलिक्यूल्स का अर्थ क्या हो जाएगा, टू मोल्स, मतलब ये क्या होगा, two into eighteen is equal to thirty six gram.
ये तो यहाँ से सॉल्व हो रहा है। अब आप गौर कीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ थ्री Mole ग्लूकोज। अब थ्री Mole ग्लूकोज का अर्थ क्या होगा, थ्री इंटू, अब आप ग्लूकोज देखिए क्या होता है, C six H twelve O six. आप इसको सॉल्व कीजिए, कार्बन कितना है twelve into six, hydrogen one into twelve, oxygen sixteen into six, इस टू कितना होगा तो seventy two plus twelve plus ninety six. ये वैल्यू आप निकाल के देखिएगा लगभग वन एट्टी आएगा, अगर मिस्टेक हो तो चेक कर लीजिएगा। अब ये वन एट्टी आ रहा है तो ये कितना हो जाएगा, वन एट्टी मतलब फाइव फोर्टी, यही होना चाहिए। तो इसका अर्थ हो रहा है यहाँ पर फाइव फोर्टी ग्राम आ रहा है। अब आप गौर कीजिए इसमें one point two zero four four into ten to power twenty four molecules of C H three C double H बोल रहा है। अब आप गौर कीजिए कि आप जानते हो कि एवोगाद्रो वैल्यू कितना होता है six point zero two two ten to power twenty three. आप देखो लगभग ये बराबर है, मतलब आप इसको सॉल्व करो तो सिक्स पॉइंट जीरो टू टू है यहाँ पर वन पॉइंट टू, लेकिन पावर में कितना दिया हुआ ट्वेंटी फोर दिया हुआ है, मतलब क्या एक पावर बढ़ा रहा है। इसका अर्थ अगर आप इधर करते तो लगभग ये ट्वेल्व होता और यहाँ पर ये सिक्स डाला हुआ है, मतलब आपको क्या देखने से लग रहा है डबल वैल्यू लग रहा है। आप सिंपल कैलकुलेशन आपको समझाया जा रहा है कि आप गौर कीजिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ one point two zero four four ten to power twenty four है यहाँ, और एवोगाद्रो number का वैल्यू कितना होता है six point zero two two ten to power twenty three. ये ट्वेंटी थ्री ये ट्वेंटी फोर है, टेन का मामला आ रहा है। अब ये टेन को अगर यहाँ पर आप डालते हो तो ये क्या हो जाएगा सिक्स इंटू टू, यानी कि टोटल का टोटल दो Mole आ रहा है। तो यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं two mole C H three C double O H. अब C H three C double O H का कैलकुलेट करो यहाँ पर, ये कितना आएगा twelve plus one into three plus twelve plus sixteen into two plus one. आप इसको कैलकुलेट कर लो और इसके मॉलिकुलर वेट को इस पर डालो। साथ में सबसे लास्ट में क्या लिखा हुआ है तो 80 ग्राम C A C O three. आप 80 ग्राम C A C O three पर अगर आप गौर कीजिए तो आपके पास ये वैल्यू टोटल फाइनल वैल्यू दिया हुआ है। क्वेश्चन में देखिए दो हम सॉल्व कर चुके हैं, बाकी दो को हम आधा आपके लिए छोड़ के चलते हैं। अब यहाँ पर आपको इस चारों में चेक करना है कि सबसे कम मास कितना होगा। देखिए क्वेश्चन से फिसलिए नहीं, क्वेश्चन काफ़ी आसान है। ऐसा क्वेश्चन बार बार आपको एग्जाम में मिलेगा कि मोल के आधार पर आपको पता लगाना पड़ेगा सबसे कम वेट सबसे ज़्यादा वेट किसका होगा। इस क्वेश्चन को एक बार आप समझिए, क्वेश्चन आपके लिए ज़रूरी है, क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी बेसिक है। जिनको प्रॉब्लम होगा वापस जुड़िएगा, वापस पूछिएगा। छोटा छोटा क्वेश्चन करवाया गया, अगले दिन इससे रिलेटेड हम काफ़ी अच्छा क्वेश्चन करवाने वाले हैं। आज आपको बेसिकली तीन चीज़ समझाया गया। पहला आपको बताया गया कि मोल के बारे में हम कैलकुलेशन कैसे करते हैं, number, वेट और volume के आधार पर। उससे रिलेटेड क्वेश्चन करवा दिया गया सिंपल। साथ में आपको मोल और volume का कंसेप्ट दिया गया, एसटीपी और एनटीपी की बात की गई और दो छोटा छोटा क्वेश्चन बनाया गया। अब इसको आज क्लास को हम यहीं पर विराम देते हैं, कक्षा यहीं खत्म करते हैं क्योंकि लंबा क्लास आज नहीं होना चाहिए। फिर मिलेंगे हम अगले दिन, आप जुड़े रहिए चैनल के साथ। लास्ट में सब जो बोलते हैं हम भी वही बोल रहे हैं कि आप सब्सक्राइब तो कर चुके हैं तो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, कम से कम इसमें ज़रूर बताइएगा कि सबसे कम वेट किसका होगा, सबसे कम मास किसका होगा। आपके कमेंट का वेट रहेगा, तब तक आप मैंने इंतजार करेंगे, तब तक आप टेक केयर, बने रहिए हमारे चैनल के साथ।